मैंने यहाँ पर ए फोर साइज़ का एक डॉक्यूमेंट क्रिएट किया हुआ है और जो फ्लायर हम क्रिएट करने वाले हैं उसको थोड़ा सा इजी करने के लिए मैंने एक आउटलाइन टेम्पलेट क्रिएट की हुई है, उसे आप डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा इस फ्लायर को क्रिएट करने में जो भी हम इमेजेस यूज़ करेंगे या फॉन्ट यूज़ करेंगे उन्हें भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। सबसे पहले मैं वो आउटलाइन टेम्पलेट इंपोर्ट कर लेता हूँ। उसके लिए कंट्रोल आई प्रेस करेंगे और ये इमेजेस हम यूज़ करने वाले हैं और ये आउटलाइन टेम्पलेट है। इमेज इंपोर्ट होकर माउस कर्सर पर आ गई है। जब आप क्लिक करेंगे तो ये इस तरीके से प्लेस हो जाएगी और इसे पेज के सेंटर में प्लेस करने के लिए पी प्रेस करें। इस तरीके से ये पेज के सेंटर में प्लेस हो जाएगी और जब आप यहाँ कुछ ड्रॉ करेंगे तो ये बाई मिस्टेक मूव ना हो जाए, उसके लिए आप इसे लॉक कर सकते हैं। राइट क्लिक पर लॉक का ऑप्शन अवेलेबल है, इसे मैं लॉक कर देता हूँ, जिससे कि अगर आप अब इसे सेलेक्ट करेंगे तो ये सेलेक्ट नहीं होगी। इन शेप्स को ड्रॉ करने के बाद जो कलर हम फिल करेंगे उसके लिए मैंने कुछ स्वैचेस पहले से ही क्रिएट किए हुए हैं, वो अभी मैंने हाइड किए हुए हैं। उसको शो करने के लिए हम जाएंगे ऑब्जेक्ट मेन्यू के अंदर और हाइड शो ऑल पर क्लिक करेंगे तो ये शो हो गए। सबसे पहला स्विच है फाउंटेन, जो कि ग्रेडियंट है। कलर बॉक्स पर डबल क्लिक करता हूँ तो ये इस तरीके से ओपन हो जाएगा और यहाँ से आप कलर की वैल्यूज़ देख सकते हैं। ये सी एम वाई के में कलर वैल्यूज़ हैं। इसी तरीके से सेकंड कलर बकेट पर क्लिक करता हूँ और इस कलर को चूज़ करके और यहाँ से आप ये कलर नोट कर सकते हैं। उसके बाद आप इसे क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे बाय डिफ़ॉल्ट ये फिल कलर पर सेट होता है, इसे आप स्विच कर लें फाउंटेन फिल पर। उसके बाद ओके करें, ये कलर स्वैच क्रिएट हो जाएगा। और सेकंड है एक डार्क ब्लू कलर, उसके कलर आप यहाँ देख सकते हैं C hundred, M eighty one, Y fifteen और के सेवेंटी। इसी तरीके से थर्ड कलर है जो कि इसी कलर का ही एक कलर है। इसके अंदर M twenty five, Y ninety eight और बाकी के दो कलर जीरो जीरो हैं। इन कलर्स को हम इस फ्लायर की कलर थीम के लिए यूज़ करेंगे।